तो हेलो, एक बार फिर स्वागत है आपका UNIQUE IAS ACADEMY by GULFAM ALI RAZI में। तो हम लोग इन्वायरमेंट पढ़ रहे हैं। क्या इन्वायरमेंट, क्या ज्योग्राफी, क्या साइंस और क्या इकोनॉमिक्स, सभी से रिलेटेड है ये हमारा जो टॉपिक जो मैंने आपके सामने लिख रखा है। इसके अब तक मैं तीन सेशन बना चुका हूँ, part one, part two, part three के नाम से। अब हम लोग इसके फोर्थ सेशन या चौथे पार्ट की ओर चल रहे हैं। चौथा पार्ट ही ना भैया? हम्म, हाँ, चौथे पार्ट की ओर चल रहे हैं। अच्छा, इससे पहले तीसरे पार्ट में, पहले पार्ट में हमने जो एटमॉस्फेयर की अलग-अलग लेयर है उनके बारे में डिस्कस किया, दूसरे पार्ट में ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में, तीसरे पार्ट में ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। ग्लोबल वार्मिंग के बारे में काफ़ी डिस्कशन हो चुका। अब इस पार्ट में हम लोग डिस्कशन करेंगे क्लाइमेट चेंज और क्लाइमेट चेंज और जो ग्लोबल वार्मिंग के जो इफेक्ट्स हैं, दुष्प्रभाव जो हैं, बैड इफेक्ट्स, या ग्लोबल वार्मिंग हमें किस तरह से नुकसान पहुंचा रही है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, और साथ ही साथ क्लाइमेट चेंज के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है, चौथे पार्ट में। तो चलिए बिना किसी भूमिका के हम लोग शुरू कर देते हैं। <clears throat> तो इससे पहले मैंने आपको बताया ग्लोबल वार्मिंग का रूट कॉज क्या है, फिर उसको क्या मोटिवेट करने वाले जो फैक्टर्स हैं वो क्या हैं। अब सीधे-सीधे जब हम यहाँ पर आ गए क्लाइमेट चेंज की तरफ को, है ना। अब क्लाइमेट चेंज को हिंदी में क्या कहेंगे? जलवायु परिवर्तन। आमतौर पे इसे मौसम में बदलाव भी कह देते हैं, लेकिन मौसम तो 24 घंटे में बदलता है, है ना। सुबह अच्छी खासी धूप के लिए आफ्टरनून बारिश हो जाती है, रात को फिर से जो है कि, अ, आसमान साफ हो जाता है, कभी बिल्कुल शांत हो जाए, अचानक आंधी आ जाती है, है ना, कभी ओला पड़ जाता है, कभी बर्फ पड़ जाती है, कभी ओस आ जाती है। तो मौसम तो 24 घंटे में लगातार बदलता रहता है। एक्चुअली क्या होता है ना, मौसम क्या है? मौसम आपके आसपास जो हवा है, वायुमंडलीय वायु है, वायुमंडलीय दाब है, हवा में जो नमी है उसकी जो दशा है, आपके आसपास ताप, दाब, हवा, उसकी जो दशाएँ हैं, उनका जो औसत है उसे आप मौसम कहते हो। अब यही मौसम, इस मौसम का लंबे समय का औसत, 3 4 5 6 महीने का औसत जो है उसे हम कहते हैं क्लाइमेट या जलवायु। ध्यान रखना, मौसम है ना, एक दो दिन या 3 दिन तक रहने वाली घटना है, लेकिन जलवायु जो है वो 4-5 महीने 6 महीने तक रहने वाली घटना है। अच्छा, इसको मैंने 4-5 या 6 महीने क्यों कहा? भूमध्य रेखा के आसपास आप जाओगे या ध्रुवों के पास जाओगे तो वहाँ पर साल भर हमेशा एक ही तरह क्लाइमेट रहेगा। लेकिन जैसे ही आप ना कर्क रेखा और मकर रेखा के आसपास जाओगे तो यहाँ पर आपको वर्ष में 2 प्रकार की जलवायु मिल जाएंगी, कहीं 3 प्रकार की जलवायु मिल जाएंगी। वैसे भारत की जो जलवायु है वह क्या है? उपोष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। इसकी खूबी यह है कि यहाँ पर साल में 3 ऋतुएं होती हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात, ठीक है, यही हमारी जलवायु। अब आप देखिए जलवायु क्या है हमारे यहाँ फिक्स, जैसे विकास, हाँ विकास यही हो, आगे आ जाओ। तो <clears throat> आप देखें ना, इस समय सर्दी का मौसम है हमारे यहाँ, सर्दी की ऋतु है या सर्दी का सीजन है। तो आप देखें जैसे दिन में ठंड हो रही है वैसी रात में ठंड हो रही है, लेकिन दोपहर बाद 2 बजे के बाद ठंड खूब ज़्यादा हो जाती है। अभी आप देखेंगे जैसे जैसे अब फरवरी आएगा, फरवरी में कौन सा क्या आ जाएगा, धीरे धीरे हमारी तरफ बसंत शुरू हो जाएगा, है ना।
फरवरी मार्च में बसंत रहेगा, फिर गर्मी आ जाएगी, फिर आप देखेंगे सितंबर अक्टूबर में शरद शुरू हो जाएगा, है ना, शरद शुरू हो जाएगा और फिर नवंबर दिसंबर में फिर से शीत ऋतु शुरू हो जाएगी। उसके बीच में जुलाई अगस्त भरपूर झूम के बरसते बादल, मानसून, है ना। <clears throat> तो आप देखें आमतौर पर हमारे यहाँ साल में तीन ऋतु होती हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात, सबके फिक्स टाइम है। सर्दी आमतौर पर अक्टूबर लास्ट में पड़नी शुरू हो जाती है, ठीक है ना। सर्दी पड़नी, सर्दी होना कह लो, सर्दी पड़ना कह लो, जो अक्टूबर के लास्ट में सर्दी शुरू हो जाती है और 15 दिसंबर से 15 जनवरी के बीच में ये पीक पर रहती है। उसमें भी सबसे ज़्यादा जो पीक पर रहती है सर्दी जनवरी में, जैसे इस समय है ना। 15 जनवरी जिसे हम उत्तर भारत में कहते हैं लोहड़ी, <clears throat> पोंगल के नाम से भी जाना जाता है हम दक्षिण भारत में। <clears throat> इसका एक फार्मूला मैंने बनाया, <clears throat> केरल में, <clears throat> हाँ कुछ अटक गया सर, <clears throat> केरल में ओणम, ओके पीटी फार्मूला मैंने बताया ना, ओणम केरल में और पोंगल तमिलनाडु में, है ना, असम में बिहू, ठीक है। खैर तो 15 जनवरी के बाद आमतौर पर मौसम में थोड़ी सी गर्माहट आने लगती है। फरवरी लास्ट में स्वेटर, फरवरी में आमतौर पर स्वेटर उतर जाते हैं, लेकिन फरवरी लास्ट में स्वेटर उतर जाते हैं और होली में मार्च के फर्स्ट वीक में या सेकंड वीक में होली खेल लेते हैं, उसके बाद गर्मी शुरू हो जाती है। धीरे धीरे प्रोसेस चलता रहता है। उसके बाद गर्मी आ जाती है पीक पे जून में, उसके बाद बारिश शुरू हो जाती है, है ना। जुलाई अगस्त में मानसून अपने पीक पर रहता है और फिर हल्की हल्की ठंडक शुरू हो जाती है। लेकिन ऐसी ठंडक नहीं जो हू हू वाली, हू हू वाली ठंडक जो है वो अभी है। तो आप देख रहे हैं ना, मौसम का, जलवायु का, ऋतुओं का एक चक्र है, है ना। आमतौर पर औसतन आप कह सकते हैं जून में भयंकर गर्मी होगी, जनवरी में भयंकर सर्दी होगी और अगस्त में हर तरफ पानी पानी होगा, चारों तरफ बाढ़ आ रही है। आमतौर पर ऐसे ही होता है। कभी कभी ये डिस्टर्बेंस हो जाता है, मानसून फेल हो गया या पहाड़ों पर अच्छी बर्फ़ नहीं पड़ी तो उत्तर भारत के मैदान में सर्दी कोई खास हुई नहीं, कभी कभी ऐसा हो जाता है। वो कभी कभी होता था, चार साल पाँच साल में एक आध बार ऐसा हो जाता था, बहुत भयंकर सर्दी पड़ गई या बहुत भयंकर गर्मी पड़ गई, या गर्मी पड़ी नहीं बहुत ज़्यादा या सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ी नहीं। लेकिन अब क्या हो रहा है, हर बार आप देख आप देख रहे हो ना, दिसंबर ने रिकॉर्ड बना लिया, दिसंबर ऐतिहासिक रूप से दिसंबर ने रिकॉर्ड बना लिया कि साहब पिछले 20 साल में इतना गर्म दिसंबर कभी नहीं रहा। अभी अखबारों में पढ़ा था आपने ना, पिछले 20 साल में इतना गर्म दिसंबर कभी नहीं रहा। तो फिर साहब 4 जनवरी को फिर रिकॉर्ड बन गया कि इतनी ज़्यादा ठंड जनवरी में कभी नहीं पड़ी। हर साल आप देखें अखबारों में हर साल कि मई ने सूखे का रिकॉर्ड बना लिया, तो अगले महीना जून आया तो धड़ाम बारिश शुरू हो गई, जून ने बारिश का रिकॉर्ड बना लिया। अगस्त ने सूखे का रिकॉर्ड, आप देखें ना जुलाई में इस बार खूब बारिश हुई तो जुलाई ने वर्षा का रिकॉर्ड बना लिया। हमारे यहाँ इस बार जो जुलाई का मौसम गया मानसून में वो रिकॉर्ड वर्षा कर गया, लेकिन अगस्त सूखा चला गया। जबकि होता ही है कि 15 अगस्त के आसपास बारिश ज़्यादा होती है, लेकिन वो अगस्त पूरा सूखा चला गया, है ना। होता ही है कि 15 दिसंबर के बाद अच्छी खासी ठिठुरन हो जाती है, लेकिन दिसंबर पूरा सूखा चला गया। हमारे यहाँ तो कुछ लोग दिसंबर में शर्ट में आ रहे थे, है ना, और अचानक जब आया वो इकतीस दिसंबर एक जनवरी, अचानक से ठंड शुरू हो गई।
बीच में एक दिन ऐसा हुआ था, गर्म हो गया था, अभी दो तीन दिन पहले गर्म हो गया था, पंखा चलाना पड़ रहा था, है ना, लेकिन अगले दिन फिर से ठंडी हो गई, है ना। ये इसका कहने का मतलब क्या है कि मौसम का, जलवायु का या क्लाइमेट का कुछ पता नहीं चल रहा। ऋतुएं तो अभी भी तीन ही हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात, लेकिन गर्मी कब आएगी कब जाएगी, सर्दी कब आएगी कब जाएगी, बरसात कब आएगी और कब जाएगी, और कब वो अपने पीक पर होगी, ये अब कुछ निश्चित नहीं है। पता चल रहा है ऐसा कि मानसून की शुरुआत में ही इतनी बारिश हो गई जितनी कि चार साल, चार महीने के, तीन या चार महीने के मानसून की जो औसत बारिश होती है उसी की आधी बारिश एक ही दिन में हो गई। तीन चार महीने के मानसून के जो बारिश होती है उसी की आधी बारिश एक ही दिन में हो गई। उसके बाद मानसून सूखा चला गया। वो जो रिमझिम है ना, रिमझिम गिरे सावन, वो जो गाने वाने सुनते हैं ना हम, वो ख़त्म ही हो गए। अचानक पड़ रहा तो बौछार पड़ रही और सूखा पड़ रहा तो मानसून के बीच में ही पंद्रह पंद्रह दिन का सूखा चला जा रहा है। सर्दी अव्वल तो टाइम से आ नहीं रही है, आ गई तो धीरे धीरे। उधर जब देखते हैं कि फरवरी में सर्दी को चला जाना चाहिए तो मार्च में कह रही है सर्दी ना अभी नहीं गई हूँ मैं। अखबारों में खबर पढ़ते हैं ना, सर्दी जा रही है फिर लौट के आ रही है, जा रही है फिर लौट के आ रही है, फिर ठंडी पड़ जाती है। तो मौसम की अनिश्चितता, उसकी तीव्रता की अनिश्चितता, मौसम की निश्चितता या जलवायु की निश्चितता या ऋतु की अनिश्चितता क्या है कि कब आएगा कब जाएगा कुछ पता नहीं, और उसमें भी वो जब कब पीक पर होगा उसका भी कुछ पता नहीं है, है ना। कुछ लोग इसको सीजन शिफ्टिंग भी कहते हैं, बिल्कुल सही कहते हैं, सीजन जो है शिफ्ट हो रहे हैं, लेकिन इसको पूरी तरह से ये कह देना कि सीजन शिफ्ट हो रहे हैं मैं नहीं मानता, है ना, मैं नहीं मानता। सीजन शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि जैसे गर्मी जो है मार्च में शुरू हो जानी चाहिए वो अप्रैल में शुरू होगी, सर्दी नवंबर में शुरू हो जानी चाहिए वो दिसंबर में शुरू होगी, उसको कहते हैं ना बारिश जुलाई में, जून लास्ट में शुरू हो जानी चाहिए, लेकिन वो जुलाई लास्ट तक जा रही है। लेकिन आमतौर पर इसको लोग सीजन शिफ्टिंग भी कह देते हैं, ठीक है, लेकिन मैं नहीं मानता। इसका मतलब ये है सीजन शिफ्टिंग नहीं, सीजन कब शुरू होगा वो वो अनिश्चित है। मार्च में गर्मी शुरू हो जानी चाहिए, लेकिन पता चला कभी फरवरी में शुरू हो गई और कभी अप्रैल में भी गर्मी नहीं आ रही है। ये है जलवायु परिवर्तन या क्लाइमेट चेंज। ऋतु या मौसम वो कब आएगा और उसमें उसकी इंटेंसिटी यानी कुछ तेज़ी होती है, पीक होती है, वो कब आएगी, इसका कुछ पता नहीं है। इसी को हम कहते हैं जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज। अब जाहिर सी बात है क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इसका सबसे सीधा जो असर पड़ रहा है ना वो हमारी हेल्थ पर पड़ रहा है। क्लाइमेट चेंज का सबसे सीधा असर जो पड़ रहा है वो हमारी हेल्थ पर पड़ रहा है। तरह तरह के रोग इससे पैदा हो रहे हैं, तरह तरह के जो जर्म्स हैं, तमाम तरह के कीटाणु हैं, वायरस हैं, जीवाणु हैं, वो पैदा हो रहे हैं। कुछ लोग तो कोरोना को भी क्लाइमेट चेंज से जोड़ रहे थे, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज से जोड़ रहे थे, चलो वो अलग चीज़ें हैं। तो क्लाइमेट चेंज का असर सीधा जो है वो हमारी हेल्थ पर पड़ रहा है। इसके अलावा देखो ऋतुओं का जो परिवर्तन हो रहा है तो वो किसको प्रभावित कर रही है? खेतीबाड़ी को। जो ऋतुओं का जो ऋतुओं का जो चक्र है ना, या मौसम का जो चक्र है, वो जो प्रकृति है ना उसको प्रभावित कर रहा है, खेतीबाड़ी को वो प्रभावित कर रहा है।
अब जैसे जैसे विकास जी आप तो खेती करते हो, गेहूँ के लिए क्या चाहिए था? अभी आपने देखा ना दिसंबर सूखा रह गया, तो गेहूँ में गर्मी की वजह से एकदम से तेज़ ग्रोथ हुई। क्यों तेज़ ग्रोथ हुई? फोटोसिंथेसिस की दर बढ़ गई। फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ गई, गेहूँ में तेज़ ग्रोथ हुई। तेज़ ग्रोथ होने की वजह से गेहूँ में कल्ले बहुत कम बने, गेहूँ में कल्ले कम बने। अब इसमें वो फायदे में रहे जिन्होंने गेहूँ लेट बोया था, जिन्होंने गेहूँ लेट बोया था, जिन्होंने जन नवंबर लास्ट या दिसंबर फर्स्ट वीक में गेहूँ बोया था, वो तो फायदे में रह गए इस बार। लेकिन जो जिन्होंने अगेती खेती की थी, अगेती खेती समझते हो बेटा? अगेती हैं, कहते हैं खेती अगेती अच्छी और औलाद पिछेती अच्छी, ऐसे है ना कहावत है ना।
सबसे पहले
<laughs> हाँ ये कहावत है, खेती अगेती अच्छी और औलाद पिछेती अच्छी। तो जो सबसे छोटे बच्चे होते हैं ना घर में, आमतौर पर वो माँ बाप का ज़्यादा ध्यान रखते हैं। पिछेती औलादें होती है ना, आमतौर पर वो माँ बाप का ज़्यादा ध्यान रखते हैं। बड़े तो शादी हुई और अलग हो गए, हमारे बर्तन अलग करो भाई, है ना। हम्म, शादी हो गई, पत्नी आ गई, वो कहने लगी अरे तुम कमा रहे हो ये सारे खा रहे हैं, तुम कमा रहे हो ये सारे खा रहे हैं। हाँ, अच्छा हाँ यार बात तो सही करी। मतलब उसको जो बात तीस साल में समझ में नहीं आई वो उसको तीस मिनट में समझ गया, भाई बात तो सही करी। फिर क्या करें, अलग हो जाओ, हो गए अलग। छोटा भाई कह रहा भाई मेरा क्या होगा, तेरी शादी कर देंगे भाई, तेरी शादी कर देंगे, है ना। उसने जो तीस साल सेवा की पूरे घर की, उसके बदले में क्या हो रहा है, तेरी शादी कर। तो शादी तो आजकल बच्चे खुद ही कर ले रहे हैं। चले मैं आगे, ओके चले, ठीक है। कहाँ थे, कहाँ थे, पकड़ के लाओ मुझे, थे काम हैं। हाँ खेती आगे अगेती जानते हो, यानी कि जैसे आमतौर पर भाई विकास जी किसी ज़माने में ना जो गेहूँ बोया जाता था नवंबर फर्स्ट वीक, फर्स्ट और सेकंड वीक उसमें गेहूँ बोया जाता था, नहीं सेकंड और थर्ड वीक, नहीं मैं क्यों गलत बोल गया यार, पंद्रह नवंबर के आसपास विकास जी गेहूँ बोया जाता था और पंद्रह दिसंबर तक कोई लेट नहीं माना जाता था। पंद्रह दिसंबर तक गेहूँ जो है वो लेट नहीं माना जाता था। आप दिसंबर लास्ट में आ गए भाई अब गेहूँ थोड़ा लेट हो गया, जनवरी तक में लोग गेहूँ बोते थे। वजह यह थी उसकी कि जो गर्मी लू जो शुरू होती थी ना अप्रैल में शुरू होती थी, अब लू फरवरी लास्ट में शुरू हो जा रही है, और जैसे ही लू शुरू हुई फरवरी लास्ट में, वैसे ही फसल की ग्रोथ रुक गई। तो हाँ मैं यहाँ पर था कि दिसंबर में अच्छी खासी गर्मी पड़ गई है, जिसकी वजह से गेहूँ की ग्रोथ बढ़ गई, कल्ले नहीं दे पाया वो, लोगों को बार बार सिंचाई करनी पड़ी, है ना। फिर जनवरी में अचानक ठंड आ गई, तो ठंड जो पड़नी चाहिए थी दिसंबर में, जो पाला दिसंबर में पड़ना चाहिए था, शुरू हो जाना चाहिए था, वो जनवरी में आ रहा है। इस वजह से गेहूँ की जो बढ़वार थी, है ना, कल्ले छोड़ने को कहते हैं बढ़वार, है ना, यानी कि नए पेड़ निकलना, वो रुक गया। अब अब आप देखना, ये पूरी संभावना है कि जैसे ही गेहूँ में बाली आने लगेगी वैसे ही एकदम से सूर्यदेव प्रकट हो जाएंगे खूब तेज़ी से, एकदम से गर्मी बढ़ जाएगी। लेकिन और गेहूं को पकते समय हल्का टेम्परेचर चाहिए, टेम्परेचर जो है वो धीरे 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 बढ़ना चाहिए, लेकिन टेम्परेचर अचानक बढ़ जा रहा। अचानक आप देखेंगे फरवरी में लू शुरू हो गई, गर्मी शुरू हो गई, उससे उसकी पैदावार जो है वो घट जाएगी। उसी तरह से जो धान है ना, धान धान को पकते समय टेम्परेचर धान को ग्रो करते समय खूब हाई टेम्परेचर चाहिए, पकते समय भी अच्छा खासा टेम्परेचर चाहिए, लेकिन अचानक क्या हुआ, कभी सितंबर लास्ट में बारिश हो गई, चक्रवात आ गया, साइक्लोन हो गया, सितंबर लास्ट या अक्टूबर फर्स्ट वीक में बारिश हो गई, अचानक सर्दी आ गई। अब जब अचानक सर्दी आ गई, एक, एक, एकदम से टेम्परेचर गिर गया, तो धान जो है वो ढंग से पक नहीं पाया, या धान में जो बीज था वो अच्छे से ग्रो नहीं हो पाया, पैदावार घट गई। इसके अलावा इसी क्लाइमेट चेंज की वजह से फसलों में तरह तरह के रोग भी पैदा हो रहे हैं। तो क्लाइमेट चेंज जो है वो सीधा खेती पर और इंसानी स्वास्थ्य पर असर डाल रहा है। तो ये किससे पैदा हुआ? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तो ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा जो नुकसान है वो है क्लाइमेट चेंज के रूप में, और क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा जो नुकसान सीधा आ रहा है इंसानी हेल्थ और खेतीबाड़ी, जो पैदावार है, प्रकृति का जो चक्र है, उस पर सामने आ रहा है। ठीक है, आगे चलें। अब तो अब क्लाइमेट चेंज होने की वजह से आप देखें तरह तरह के रोग आ रहे हैं। जो मच्छर है ना, मच्छर, अब आप देखो उत्तर भारत में ठंड के महीने में भी मच्छर, अब मच्छरदानी लगानी पड़ रही है, हम मॉस्किटो मैट है ना, मच्छरदानी है ना, मच्छरदानी, तो मच्छरदानी लगानी पड़ी सर्दी में भी, नहीं तो रात को मच्छर कान पे आके हाय बोलता है। कहने का मतलब क्या, जनवरी में भी, दिसंबर जनवरी में भी मच्छरदानी लगानी पड़ी, इसका मतलब मच्छर ने ठंड से लड़ने के लिए अंदर जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो पाली है, या टेम्परेचर इतना नीचे नहीं जा रहा जो कि मच्छर को नींद में सुला दे, वो सुसुप्तावस्था में वो भेज दे, समझ रहे ना। तो तरह तरह के रोग पैदा होते जा रहे हैं इसी क्लाइमेट चेंज की वजह से, फसलों को नुकसान हो रहा है, नई नई बीमारियां आ रही हैं वगैरह वगैरह। अब इसके अलावा ग्लोबल वार्मिंग के और क्या क्या लॉसेज हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा है स्पेशली ये जलवायु परिवर्तन। उसके बाद बेटा देखो जैसे गर्मी बढ़ रही है, पूरा का पूरा एक साइकिल है, गर्मी बढ़ रही है तो गर्मी बढ़ने की वजह से, अच्छा ये टॉपिक अब ऐसा हो गया कि आमतौर पर सभी लोग जानते हैं, जैसे अभी मालदीव से हमारे जो डिप्लोमेटिक रिलेशन थे वो संकट में पड़ गए थे, क्यों? क्योंकि उनके कुछ मंत्रियों संतरियों ने हमारे खिलाफ कुछ गलत बयानी कर दी थी, है ना। हमने कहा भाई देखो औकात में रहो तुम, है नहीं। तो मालदीव फिर चर्चा में रहा, मालदीव चर्चा में आया तो जो कोरल रीफ, कोरल रीफ चर्चा में आई, कोरल रीफ चर्चा में आई तो ये चर्चा में आया कि साहब कोरल रीफ को नुकसान हो रहा है, या ये भी चर्चा में आया कि मालदीव के आसपास का जो समुद्र का स्तर है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। मालदीव ने बसने के लिए जगह भी ढूंढनी शुरू कर दी अलग, दूसरे देशों में आइलैंड खरीदने शुरू कर दिए, क्योंकि समुद्र का स्तर जो बढ़ रहा है ना, उससे सबसे पहले जो डूबेगा वो मालदीव ही डूबेगा। मालदीव जो है औसत समुद्र तल से मात्र एक या डेढ़ फीट फीट ऊंचा है, औसत समुद्र तल से उसकी जो मान लो ये सी है तो ये इस लेवल पर मालदीव की ज़मीन शुरू हो जा रही है, ठीक है ना, इस लेवल पर मालदीव की ज़मीन शुरू हो जा रही है। तो जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है वैसे वैसे अंटार्कटिका, आर्कटिक और ध्रुवों की और इसके अलावा जो ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं उन पर जो ग्लेशियर हैं उनकी बर्फ़ लगातार पिघलती जा रही है। और जिस दर से ये गर्मी बढ़ रही है उस दर से आने वाले 40-50 साल में ऊँचे ऊँचे पहाड़ों के, जिसमें हिमालय भी शामिल है, हिमालय के ग्लेशियर, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, आर्कटिक, अंटार्कटिक, यहाँ पर बर्फ़ जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। वैसे इसका फ़ायदा ये होगा कि लोगों को रहने के लिए कुछ और जगह मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर बर्फ़ सब खत्म हो जाएगी। बर्फ़ जाएगी कहाँ? ये पिघल के नदियों में जाएगी। शुरू में नदियों का जलस्तर बढ़ेगा, जो बढ़ भी रहा है वो हमें फ़ायदे के रूप में महसूस हो भी रहा है, लेकिन एक समय बाद जो ये सदा नीरा नदियाँ हैं ना, जिनमें हमेशा पानी बहता है, वो सूख जाएँगी। जब ये नदियाँ सूख जाएँगी, आपको पता ही है सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के बारे में कहते हैं ना कि नदियों ने अपने रास्ते बदल दिए, भूकंप या किसी बाढ़ की वजह से नदियों ने अपने रास्ते बदल दिए, जिसकी वजह से नदी घाटियाँ सूख गईं और सभ्यता उजड़ गई। तो नदियों के किनारे जो कुछ भी बसा है, जो भी नमी है, जो कुछ भी हो रहा है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाना निश्चित है। अगर इसी दर से टेम्परेचर बढ़ता रहा तो इसका ख़त्म हो जाना निश्चित है। अब ये पानी कहाँ जाएगा? ये सारी की सारी बर्फ़ पिघल के कहाँ जाएगी? समंदर में। तो इससे क्या हो रहा है, समुद्र का जो लेवल है वो ऊंचा होता जा रहा है, लगातार बढ़ता जा रहा है। समुद्र का लेवल धीरे धीरे हर साल बढ़ता जा रहा है। और अगर ये समुद्र का लेवल 0.71 मीटर यानी इकहत्तर सेंटीमीटर के आसपास उठ गया, मालदीव सारा गया, लंदन के आसपास के जो कोस्टल इलाके हैं, पश्चिम, बहुत सारा पश्चिम बंगाल, बहुत सारा उड़ीसा, आधा बांग्लादेश, आधा बांग्लादेश सब डूब जाएंगे। डूबने का मतलब क्या है भाई, समुद्र धीरे धीरे अतिक्रमण कर रहा है ना, समुद्र आय को बढ़ रहा है, तो वो ये सब डूब जाएंगे। बहुत से देशों ने दीवारें भी बनानी है, समुद्र के रास्ते में दीवारें भी बनानी है, लेकिन वो दीवारें किसी सुनामी के सामने ढह जाएंगी और अचानक से बाढ़ आ जाएगी, दुनिया या वो इलाका जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो मालदीव से माइग्रेशन शुरू भी हो गया है। मालदीव ने दूसरी जगहों पर ठिकाने तलाशने भी शुरू कर दिए हैं क्योंकि तापमान लगातार बढ़ रहा है। ठीक है साहब, तो समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा। अब गर्मी बढ़ने की वजह से समुद्र पर ही रहे हैं हम। आपको पता है, मैंने जब आपको चक्रवात पढ़ाए थे, चक्रवात पैदा होने की मूल वजह क्या बताई थी मैंने? धरती और समुद्र के बीच ताप का अंतर, समुद्र और धरती के बीच ताप का अंतर। अब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, धरती और समुद्र के बीच के ताप का जो अंतर है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इस वजह से नए नए साइक्लोन पैदा हो रहे हैं और उनकी ताकत या उनकी रफ्तार भी जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। नए नए किस्म के समुद्री आपदाएं आ रही हैं। अच्छा, जब समुद्र में बार बार जब चक्रवात आएंगे तो किसको नुकसान होगा? समुद्र तट को होगा। समुद्र किनारे अक्सर बाढ़ आएगी। समुद्र किनारे जो जो भी स्टेट, जो भी इलाके बसे हैं, उनमें जान माल की भयंकर क्षति हो रही है। जब भी साइक्लोन आता है आप लोग देखते ही हैं ना। इसके अलावा तापमान बढ़ने की वजह से समुद्र के अंदर, समुद्र के पानी का खारापन बढ़ता जा रहा है, खारापन भी बढ़ता जा रहा, कार्बन डाइऑक्साइड भी उसमें बढ़ती जा रही है। समुद्र के पानी के लगातार गर्म होने से उसका खारापन भी बढ़ता जा रहा है और उसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो भी बढ़ती जा रही है। उसकी वजह से समुद्र के आसपास जो मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं, जिन्हें हम कहते हैं ना सुंदरी वन, उनको नुकसान हो रहा है। समुद्र में रहने वाले जो जलीय जीव जंतु हैं उनको डायरेक्ट नुकसान हो रहा है, वो मर रहे हैं। समुद्र में मिलने वाले जो शैवाल हैं, एल्गी है ना, ये सी ओ टू जितनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है ना समुद्र में पानी के अंदर, जो शैवाल है समुद्र के अंदर, उनकी जो प्रजनन क्षमता है या श्वसन दर है वो लगातार बढ़ती जा रही है। भाई आप देखो ना, अगर आपके स्वतंत्र श्वसन दर बढ़ गई। अभी गेहूँ का एग्जाम्पल दिया था हमने ना, गेहूँ की ग्रोथ रेट बढ़ गई तो तेज़ी से पनपेगा और तेज़ी से मर भी जाएगा। तो शैवाल, नए नए शैवाल तेज़ी से बन रहे हैं और नए नए शैवाल मर भी रहे हैं, तो उस पानी के अंदर सड़न पैदा हो रही है, है ना। पानी में पोल्यूशन लगातार बढ़ता जा रहा है, किसकी वजह से? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। अब जब पानी की सैलिनिटी या पानी की लवणता लगातार बढ़ती जा रही है तो उसके अंदर जो जलीय जीवन है, खास करके मछलियाँ वगैरह, वो संकट में आ रही हैं। अब मछलियों पर संकट आएगा तो किस पर संकट आएगा? जो मछलियों पर डिपेंड है। आप लोग जा रहे हैं क्या? तो जाना, पंद्रह मिनट के लिए क्यों रुके थे फिर, है? अच्छा चलो खैर, कल दो बजे मिलेंगे, हैं? तो जैसे जैसे आप लोग देखेंगे, जैसे जैसे कहाँ बोल रहे थे हम, तो जो, जो सी फूड पर डिपेंड है, कोस्टल एरिया के आसपास जो लोग सी फूड पर डिपेंड हैं, उनकी रोजी रोटी का संकट पैदा हो रहा है। यहाँ पर एक बहुत सी महत्वपूर्ण चीज़, हाँ यस, वो मैं अचानक ये लोग चलने लगे ना तो मेरा ध्यान भटक गया। मूंगे की चट्टान, कोरल रीफ समझते हो आप? मूंगे की चट्टान या कोरल रीफ समझते हो, जानते हो? तो अभी मूंगे की चट्टानों के बारे में अलग से हम डिस्कशन करेंगे। तो मूंगा आप लोग जानते ही हो, मूंगा या घोंगा या पॉलिप, हिंदी में, शुद्ध हिंदी में उसको प्रवाल भी कहते हैं, इंग्लिश में उसको कहते हैं कोरल। तो ये जो समुद्र में रहने वाला छोटा सा प्राणी है ना कोरल, ये समुद्र की गर्मी को या समुद्र में बढ़ते सी ओ टू की मात्रा को, ये समुद्र के खारेपन को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। कोरल, कोरल ब्लीचिंग को बढ़ावा मिल रहा है। कोरल ब्लीचिंग को बढ़ावा मिलने की वजह से जो कोरल या मूंगा जो है वो धीरे धीरे मरता जा रहा है। अब ये कोरल ब्लीचिंग क्या है, कोरल ब्लीचिंग क्या है, इसके लिए मैं अलग से नेक्स्ट सेशन में आपको बताऊंगा। खैर, तो जो मूंगे की चट्टानें हैं वो धीरे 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 नष्ट होती जा रही हैं। अच्छा, मूंगे की चट्टानों का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, आप यकीन करें कि मूंगे की जो चट्टानें हैं वो समुद्र की सतह के मात्र एक परसेंट एरिया पर हैं, लेकिन समुद्र में मिलने वाली बायोडाइवर्सिटी का पच्चीस परसेंट हिस्सा ये रखती हैं। समुद्र में मिलने वाली कुल प्रजातियों की पच्चीस परसेंट या ढाई लाख प्रजातियाँ इन मूंगे की चट्टानों में मिलती हैं। जैसे जैसे ये धीरे धीरे ये नष्ट होती जा रही हैं, ये समुद्र की जो बायोडाइवर्सिटी है वो नष्ट होती जा रही है, हमारी फूड चेन नष्ट होती जा रही है। इसके अलावा ये जो मूंगे की चट्टानें हैं ना, ये टूरिज्म को तो अट्रैक्ट करती करती हैं, है ना। तमाम तरह के फूड का सोर्स है, तमाम तरह के ड्रग्स का यानी कि औषधि का, जो प्राकृतिक औषधि है उसका सोर्स है। सबसे ज़्यादा इनका जो रोल है, तट के आसपास अगर मूंगे की चट्टान है तो इस समुद्र को आगे बढ़ने से रोक रही हैं। इसके अलावा जो समुद्र की जो लहरें हैं ना, उनको शांत करती हैं, समुद्र के कटाव को रोकती हैं। कहते हैं ना, जैसे नदियाँ देखते हैं ना आप, नदियाँ नदियाँ धीरे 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 आसपास की ज़मीन को काटती है ना, उसी तरह समुद्र भी आसपास की ज़मीन को काट रहा है। तो अगर वहाँ पर समुद्र किनारे मूंगे की चट्टानें हैं या मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं तो समुद्र की लहरों को वो शांत कर रहे हैं और आ, मिट्टी के कटाव को रोक रहे हैं। इसके अलावा जो साइक्लोन आ रहे हैं, साइक्लोन की इंटेंसिटी को ये चट्टानें कम करती हैं। इसके अलावा यदा कदा सुनामी पैदा हो जाती है समुद्र में, सुनामी रोकती है। 2004 की जो हिंद महासागर की सुनामी आई थी तो हमारे यहाँ रामेश्वरम और कच्छ के आसपास ऊंची ऊंची मूंगे की चट्टानें जहाँ मिलती हैं वहाँ कोई भी नुकसान नहीं हुआ। उन चट्टानों ने सुनामी की लहरों को रोक लिया था। जहाँ ये नहीं थी, जहाँ ये चट्टानें नष्ट हो चुकी थी, वहाँ विध्वंस आया, ठीक है ना। जहाँ मैंग्रोव फॉरेस्ट नहीं थे, जहाँ मूंगे की चट्टानें नष्ट हो चुकी थी, वहाँ भयंकर प्रलय आई थी, ठीक है। तो मूंगे की चट्टानों को नुकसान पहुँच रहा है किसकी वजह से? समुद्र में गर्मी के बढ़ने की वजह से, ठीक है ना।
बाढ़ समुद्र, अब समुद्र किनारे बार बार साइक्लोन आएंगे तो जाहिर सी बात है बाढ़ भी आएगी, है ना। अच्छा, इसी ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ना क्लाइमेट जो है अनिश्चित हो गया, जलवायु परिवर्तन हो रहा। तो इस जलवायु परिवर्तन की वजह से बेटा कभी तो सूखा पड़ जा रहा है और कभी बाढ़ आ जा रही है, अचानक बाढ़ आ जा रही है। पूरे के पूरे आपदा प्रबंध के जो हमारे उपाय हैं वो ध्वस्त हो जाते हैं, अचानक बादल फट जाता है। कभी बादल फटने की घटनाएं केवल पहाड़ों में होती थी, लेकिन अब मुंबई, चेन्नई, दिल्ली में भी होने लगी हैं। आपके आसपास भी बादल फटने, इसी साल, इसी नहीं इस साल नहीं, पिछले सेशन में, पिछले सीजन में मानसून के इतनी भयंकर बारिश हुई थी, मैंने अपने घर में कहा बादल तो नहीं फट गया आज, एक घंटे में लबालब सायरन बजने लगा कहीं डाम ना टूट जाए, इतनी बारिश हो गई थी। तो अब पानी, अब आप देखो ना, अब ऐसा नहीं है कि साहब इतनी भयंकर बारिश हो गई तो बाढ़ की दशा उत्पन्न हो गई। खैर दिक्कत तो हमारी है ना, दिक्कत तो हमारी है। अब आपके पास ही ये नाला बहता ना जिसे निहाल नदी कहते हैं, है ना। अब देखें आप, कॉलोनी धीरे धीरे उस नदी घाटी में बढ़ती जा रही है, धीरे धीरे आप नदी घाटी में अतिक्रमण करते जा रहे हैं, मिट्टियाँ पड़ती जा रही हैं। तो जो पानी का बहाव का क्षेत्र था उसको आपने सिकोड़ दिया। अब जब पानी का बहाव का क्षेत्र, नदी का रास्ता आपने बंद कर दिया, संकरा कर दिया, तो पानी तो ऊपर को जाएगा ना। गांव की आम भाषा में से कहते हैं पानी का ठिलना। पानी का ठिलना का मतलब पानी अब ऊपर की ओर चढ़ेगा, भाई पानी आएगा। अगर रास्ता खुला होता तो पानी बहकर चला जाता, लेकिन अब पानी को बहने का रास्ता नहीं है तो पानी ऊपर जाएगा। तो अभी जो ऊंचे ऊंचे गाँव या शहर बसे हुए थे जिनमें पानी नहीं घुसता था बाढ़ का, वो भी डूबने लगे, समझ रहे ना। लेकिन अचानक बारिश आ रही है, अचानक अचानक बादल फट जा रहा है, भयंकर बारिश हो जा रही है, तो साहब सब कुछ नालियाँ पालियाँ आपकी चौक हुई पड़ी हैं। अचानक पता चला रात तो सब कुछ सही था, सुबह उठे तो डूबे पड़े, बाढ़ आ गई। भयंकर बारिश हो रही है, नदियों का तटबंध टूट जा रहे हैं, नदियों के जो प्राकृतिक किनारे हैं ना वो टूट जा रहे हैं, बाढ़ आ जा रही है, है ना। और कभी चला तो पूरा का पूरा मानसून ही फेल हो गया, सूखा पड़ गया। तो अल्टीमेटली किसको नुकसान पहुंचा रहा है? हमारे जान माल को ये नुकसान पहुंचा रहा है। इस समय अर्थव्यवस्था को सबसे ज़्यादा नुकसान, ना अर्थव्यवस्था को आतंकवाद नुकसान पहुंचा रहा, ना अर्थव्यवस्था को इतना नुकसान युद्ध पहुंचा रहा, ना जो व्यापार का जो क्लैश हो रहा है वो इतना नुकसान पहुंचा रहा। सबसे ज़्यादा अर्थव्यवस्था को जो नुकसान पहुंचा रहा है वो क्लाइमेट चेंज पहुंचा रहा। सबसे ज़्यादा जो मौतें हो रही हैं वो क्लाइमेट चेंज से हो रही हैं। भाई एवलेंच आ गया कहीं अचानक, है ना, लैंडस्लाइडिंग हो गई अचानक, मर गए लोग, बहुत सारे लोग मर गए। तो इतने आतंकवाद से लोग नहीं मर रहे हैं जितने जलवायु परिवर्तन से मिल रहे हैं। और जलवायु परिवर्तन का मूल कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग। और ग्लोबल वार्मिंग का मूल कारण क्या है? पोल्यूशन। और पोल्यूशन का मूल कारण क्या है? पोल्यूशन का मूल कारण क्या है? फॉसिल फ्यूल। और फॉसिल फ्यूल ज़्यादा से ज़्यादा क्यों जल रहा है? हमारी आबादी बढ़ती जा रही है, उपभोग बढ़ता जा रहा है, है ना। हाँ, एक पूरी की पूरी चेन है। मैंने कहा ना आपसे कि इस सेशन को देखने के बाद आप चाहे यूपीएससी का मेंस देने लगे एनवायरनमेंट पे, और ऐसे तो आप लिखेंगे ही लिखेंगे, ठीक है ना। ओके, चलें आगे। इंसानी स्वास्थ्य की बात हो गई, जल संकट। अब जल संकट क्या है? देखो अगर बाढ़ आ गई है ना तो वो भी जल संकट ही है, है ना। बाढ़ अगर आ गई तो उसने डैम तोड़ दिया। भाई बाढ़ अगर अचानक, बाढ़ के पानी को आपने रोकने के लिए डैम बना रखे हैं, लेकिन इतनी भयंकर फ्लड आई कि उसने डैम ही तोड़ दिया। आपके नल और जो लाइनें वाइनें सब उखाड़ दी हैं, टंकी वंकी सब तोड़ दी। लो जी लो, बाढ़ का पानी तो गया समंदर में, डैम आपका टूट गया जहाँ से पानी आपको मिल रहा था, हो गया ना जल संकट। लेकिन जल संकट, अच्छा जल संकट है क्या विकास बताओगे? वाटर क्राइसिस या जल संकट है क्या एक्चुअली?
हम्म? जब हमें अपनी ज़रूरतें, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, जब हमें अपने उपभोग के लिए अपनी ज़रूरतों के मुताबिक पानी ना मिले, वही जल संकट है। भाई खेती के लिए पानी कम पड़ जाए, पशुओं के लिए कम पड़ जाए पानी, घरेलू ज़रूरतों के लिए, पीने के लिए, नहाने के लिए पानी कम पड़ जाए, वही जल संकट है, है ना। और जल संकट आपको पता ही आ रहा है, गर्मियों में आप लोग पढ़ते हैं खबरें कि वहाँ टैंक भेजे जा रहे हैं, वहाँ वाटर सप्लाई दिक्कत हो गई, वहाँ ऐसा हो गया, वहाँ ऐसा हो गया। आप लोग जिस इलाके में रहते हो ना, वो इलाका धरती का स्वर्ग जैसा ही है। आपको तीन ऋतुएँ देखने को मिलती हैं। आप लोग कहाँ रहते हैं? तराई में, है ना, उधम सिंह नगर उत्तराखंड में, है ना, है ना। तो खैर गर्मी में गर्मी हमारे यहाँ खूब होती है, सर्दी में सर्दी भी खूब होती है, लेकिन हमारे यहाँ पानी की कमी नहीं है। पानी की कमी हमारे यहाँ आमतौर पर नहीं है। उपजाऊ भूमि है, प्लेन इलाका है, जंगल भी नहीं है इतने घने, है ना। नहीं तो जो वन्य प्राणी होते हैं ना, जंगली जानवर होते हैं हिंसक, उनसे हमें खतरा रहता है ना, ऐसे खतरे भी यहाँ पर नहीं है। आग वाग लगने की घटनाएं आमतौर पर नहीं होती हैं। और पूरे के पूरे उधम सिंह नगर बेल्ट में आप देखें, उधर सितारगंज नानक मता से इधर कहाँ तक, काशीपुर जसपुर तक डैम की लाइन बनी हुई है। इंदिरा गांधी जी के समय बने थे ये डैम, है ना, पूरे डैम बने हुए, पानी की कमी नहीं है आपके पास। एक साल अगर सूखा पड़ जाए विकास जी, तो आपके पास जो डैम है ना, एक साल के सूखे को भी बर्दाश्त कर सकते हैं। आपकी तराई में, आपकी ज़मीन के अंदर इतना पानी है कि पंपिंग सेट उसको निकाल सकता है, ठीक है ना। तो आप धरती के स्वर्ग में रह रहे हैं, आप कश्मीर को भले ही कह रहे हैं, लेकिन मैं अपने इलाके को कहता हूँ धरती का स्वर्ग, है ना। ना जाओ दिल्ली, ना जाओ देहरादून, आके बसो हमारे गांव में झगड़पुरी में, ठीक है। कहाँ दे, कहाँ दे, कहाँ दे, है ना, है जल संकट, हाँ यस।
जल संकट।
लेकिन आप थोड़ा सा इधर नीचे चले जाओ रामपुर, पता चल जाएगा आपको जल संकट क्या होता है। बड़े बड़े पंपिंग्स हैं तो टुक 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 करके इतना पानी देते हैं जितना हमारे यहाँ नल देते हैं विकास, इतना पानी निकलता है जितना हमारे हैंडपम्प दे देते हैं पानी, ठीक है। तो अब जैसे अब सूखा पड़ेगा, जाहिर सी बात जब सूखा पड़ेगा, जब सूखा पड़ेगा तो वाटर लेवल नीचे जाएगा। एक तो बारिश नहीं हो रही और अंडरग्राउंड वाटर को हम लोग निकाल रहे हैं, सब पानी कम हो गया। अब ना इंडस्ट्री के लिए पानी है या ना खेती के लिए, ना इंसानी ज़रूरतों के लिए, वही जल संकट है। तो अब जल संकट पैदा क्यों हो रहा है? क्योंकि हो ये रहा है कि अक्सर बाढ़ और सूखे की वजह से बाढ़ आई, डैम तोड़ा के ले गई और उसके अगले साल सूखा आ गया, वाटर गिर गया। तो किसकी वजह से? क्लाइमेट चेंज की वजह से। क्लाइमेट चेंज किसकी वजह से? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, है ना। ठीक है सर। खेतीबाड़ी पर असर पड़ रहा है इसका, चक्रवात आ रहे हैं बार बार, मैंने बताया आपको। और जो मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं वो इससे नष्ट होते जा रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। मूंगे की चट्टानें नष्ट होती जा रही हैं, समुद्री जीवन पर क्या प्रभाव पड़े ये भी बताया मैंने आपको। कृषि मानव स्वास्थ्य की बात भी हो गई, सूखा जल संकट की बात हो गई। संघर्ष क्या है हम लोगों में संघर्ष, अब आप देखो ना, पानी के लिए झगड़े हो रहे नहीं हो रहे हैं आपका? देखो ना, कावेरी नदी जल विवाद है ना, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक और पांडिचेरी के बीच में है पानी का विवाद। तो भारत पाकिस्तान के बीच में पानी का विवाद रहता है अक्सर, भारत चीन के बीच में पानी का विवाद रहता है। जब पानी खत्म हो जाएगा तो पानी के लिए युद्ध होंगे। कुछ लोग कहते भी ना कि भाई तीसरा विश्व युद्ध जो होगा वो पानी के लिए होगा।
है ना। वैसे विश्व युद्ध जैसे ही हालात हैं, इधर फ़िलिस्तीन इसराइल लगे पड़े हैं, कोई किसी फ़िलिस्तीन की तरफ है तो कोई इसराइल की तरफ है, उधर रूस यूक्रेन लगे पड़े हैं, कोई रूस की तरफ है, कोई यूक्रेन की तरफ है, उधर यूरोप में भी दो देश लड़ रहे हैं चुपचाप, क्या नाम है उनका, अजरबैजान और पता नहीं रोमानिया, पता नहीं क्या, वो भी लड़ रहे हैं, उनकी तो खबरें नहीं आती, समझ रहे ना। बस ये है कि चाइना अमेरिका जैसे खिलाड़ी खुलकर सामने नहीं आ रहे हैं, जिस दिन ये खुलकर सामने आ गए वही वर्ल्ड वार हो जाएगा। तो लोग अक्सर कहते हैं कि तीसरा युद्ध जो लड़ा जाएगा पानी के लिए लड़ा जाएगा, ठीक है। खैर, तो अब जैव विविधता हमारी बहुत नष्ट हो रही है इसी क्लाइमेट चेंज या ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। तो जैव विविधता किस तरह से नष्ट हो रही है उसकी बात करेंगे हम बायोडाइवर्सिटी या जैव विविधता वाले चैप्टर में ना। कुल मिला के बायोडाइवर्सिटी हमारी इसकी वजह से नष्ट होती जा रही है धीरे धीरे। और <clears throat> हमारा इकोसिस्टम यानी कि हमारा परिस्थिति तंत्र, परिस्थिति तंत्र को आप आबो हवा भी कह सकते हो ना, हमारी जो आबो हवा है वो गड़बड़ाती जा रही है, तरह तरह के नए नए कीड़े पैदा हो रहे हैं, मिट्टी की जो पैदावार है इसी की वजह से कम होती जा रही है, और रेगिस्तान का प्रसार बढ़ता जा रहा है। भाई अक्सर सूखा पड़ रहा है, है ना। देखो बाढ़ आती है ना, तो बाढ़ क्या लेकर आती है, मिट्टी का कटाव, और अगले साल सूखा पड़ गया, तो जैसे ही ऊपरी सतह रेत में बदली वही हो गया रेगिस्तान। तो धीरे धीरे अबोहर तक, अबोहर से भी आगे पहुंच गया रेगिस्तान पंजाब में, ठीक है साहब। तो रेगिस्तान लगातार बढ़ता जा रहा है। तो ये है ग्लोबल वार्मिंगकेनुकसान जो मैंने आपसे शेयर किए, ठीक है। तो चार पार्ट हो गए, इन चार पार्ट में मैं क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग को आपको समझा चुका हूँ। आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.